Hello everyone, welcome to Profound Education. आज की इस वीडियो में हम अपना चेक योर प्रोग्रेस के लास्ट क्वेश्चंस को देखेंगे। ये हमारी लास्ट वीडियो होने वाली है इंटीग्रेशन चैप्टर की। इंटीग्रेशंस में हमने काफ़ी सारे मेथड्स और काफ़ी सारे नए नए कॉन्सेप्ट सीखे और उन पर बेस्ड हमने सारे ही क्वेश्चन सॉल्व किए हैं अभी तक। और ये जो आज की वीडियो है ये चेक योर प्रोग्रेस की लास्ट वीडियो है। इसका मतलब हमारा ये इंटीग्रेशन का चैप्टर कंप्लीट हो गया है। लेकिन हमने जो अभी तक कवर किया है सारे मेथड्स को वो काफ़ी ब्रीफली कवर किया है, लेकिन आपकी तरफ से कोई भी डाउट या क्वेरीज नहीं आ रही है इंटीग्रेशन चैप्टर में। अगर आपको कोई भी डाउट यहाँ पर मिल रहा है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट कीजिए, नहीं तो आप हमें ईमेल कीजिए। आपके डाउट्स को लेकर हम आगे देखेंगे कि किस तरीके के डाउट्स स्टूडेंट्स को यहाँ पे मिल रहे हैं इंटीग्रेशन चैप्टर पे, तो उस तरीके से हम डाउट्स क्लासेस भी ले सकते हैं या डाउट की स्पेसिफिक वीडियोस भी बना सकते हैं। तो डाउट वाला पार्ट अभी अलग रखते हैं, इस क्वेश्चन से शुरू करते हैं जो अपना सिक्स नंबर का क्वेश्चन है चेक योर प्रोग्रेस फोर का। इंटीग्रेट द फॉलोइंग, क्या है आपका दो फंक्शन आपको अलग-अलग यहाँ दिख रहे होंगे, जैसे एक, एक एक्सपोनेंशियल फंक्शन है और एक आपका एक एल्जेब्रिक फंक्शन है, दो अलग फंक्शंस है। ये फंक्शन थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, इसका मतलब हमें इसे थोड़ा सिंप्लीफाई करना होगा अगर पॉसिबिलिटी बनती है सिंप्लीफाई करने की। तो क्या है फंक्शन, e की power x dot x plus one by x plus two का होल स्क्वायर डी एक्स। अब ये टर्म ना हमने इस तरीके का एक्सप्रेशन हमने पहले भी सॉल्व किया है, x प्लस टू या x प्लस वन, तो मैं अगर यहाँ पर प्लस वन और माइनस वन कर दूंगी तो ऊपर वाली टर्म भी मेरी x plus two minus one बन जाएगी। तो देन फिर मैं इस एक्सप्रेशन को दो टर्म्स में लिख सकती हूँ स्प्लिट करके। कैसे, x प्लस वन पहला हमारा जो न्यूमरेटर है उसको हमने ऐसे ही लिखा, देन हम प्लस वन और माइनस वन यहाँ पर ऐड कर रहे हैं, न्यूट्रल हम एक ऑपरेशन अप्लाई कर रहे हैं प्लस वन और माइनस वन वाला। प्लस वन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि प्लस वन प्लस वन हो जाएगा प्लस का टू, राइट, प्लस टू हो जाएगा तो साथ में जो मेरा दूसरा टर्म है वो क्या है, माइनस की वन की बचेगी। तो ये हो गया एक्स प्लस टू, ब्रैकेट में लिखा मैंने माइनस का वन, ब्रैकेट लगाने पे नहीं सोचना है क्योंकि आगे कोई भी साइन नहीं है तो ब्रैकेट हम यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एंड साइन चेंज नहीं होंगे क्योंकि आगे कोई भी साइन नहीं है जिसकी वजह से ब्रैकेट के अंदर वाली टर्म्स के साइन चेंज हो, इसका ध्यान रखना है, बेसिक सा कॉन्सेप्ट है।
माइनस वन, दो अलग अलग टर्म्स हो गई अब ये। अब मैं ये डिनोमिनेटर को इसके साथ भी डिवाइड करूँगी और इस टर्म के साथ भी डिवाइड करूँगी, तो ये थोड़ा एक्सप्रेशन मेरा सिंप्लीफाई हो जाएगा। कैसे? हम लिख सकते हैं इसे x plus two by x plus two का whole square minus one by x plus two का होल स्क्वायर। मैंने दोनों ब्रैकेट्स में लिख दिया इन दोनों टर्म्स को, क्योंकि ये दो टर्म्स में बट गया है, तो ये जो e की पावर x है ना, अभी इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, तो इसलिए हम ऐसी टर्म को, ऐसी टर्म्स को मल्टीप्लाई में रख, सॉरी ब्रैकेट में रखना सही समझते हैं। तो अब ये जो x plus two और बाय एक्स प्लस टू है ना, ये कैंसिल आउट होके मेरे पास बचेगा सिर्फ one by x plus two, right? क्योंकि यहाँ पर एक एक्स प्लस टू है, यहाँ पर दो एक्स प्लस टू है डिनोमिनेटर में, तो एक से एक कैंसिल हुआ, बचा one by x plus two. लेकिन दूसरी टर्म एज इट इज रहेगी। तो हमने इस एक्सप्रेशन को थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दिया, तो सिंप्लीफाई करके कुछ इस तरीके से दिख रहा है ये यहाँ पर। अब हम क्या करेंगे, e की पावर x इसके साथ भी मल्टीप्लाई करेंगे, e की पावर x के साथ भी मल्टीप्लाई करेंगे और दो अलग अलग टर्म्स को इंटीग्रेट करेंगे। तो पहले इंटीग्रेट करने से पहले दो अलग अलग टर्म्स को इंटीग्रेट करके लिख लेते हैं। इस तरीके से यहाँ पर e की power x dot one by x plus two d x integrate करके हमने दिखाया है, एंड then minus ये वाला sign minus integration of e की power x multiply by one by x plus two का होल स्क्वायर डी एक्स। तो इन दोनों को अब हम इंटीग्रेट करेंगे। इंटीग्रेट करने के लिए यहाँ पर दोनों में ही प्रोडक्ट रूल यूज हो रहा है, राइट? बाय पार्ट यूज करेंगे तो पहले हमें क्या करना चाहिए, हमें देखना होगा कि कौन सा फर्स्ट फंक्शन होगा, कौन सा सेकंड फंक्शन होगा। ये आपका एक्सपोनेंशियल है, ये आपका एल्जेब्रिक है, तो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस पहले आएँगे, तो इसलिए मैंने इसको आगे लिख लिया, इसको पीछे लिख लिया, इसको भी आगे लिख लिया, इसको पीछे लिख लिया। लेकिन आप देख रहे होंगे यहाँ पर मैंने x प्लस टू का पावर में माइनस वन कर दिया, इसका मतलब इसको डिनोमिनेटर से मैं इसको न्यूमरेटर में ले गई, जिसकी वजह से इसकी पावर जो है नेगेटिव हो गई, राइट? हमें ये कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब यहाँ पर हमने ऐसा क्यों किया है, इसका करने का रीजन यह है कि हम यहाँ पर पहले ही अनुमान लगा चुके हैं कि ये किस फंक्शन में, ये किस फंक्शन में आपका इंटीग्रेट या डिफरेंशिएट होगा। तो जैसे कि अगर ये x की पावर n होगा तो हम n x की पावर n माइनस वन में डिफरेंशिएट करके लिख देंगे इसको, राइट? सेम अगर हम इसको इंटीग्रेट करेंगे x की पावर n वाले फॉर्मूला में तो क्या होगा, x की power n plus one by n plus one. तो इसलिए हमने पहले ही इसको ऊपर कर लिया ताकि जो फॉर्मूला हम यूज करने वाले हैं ना उसके लिए रेडी रखें इसको। तो अब इसके बाद हमारे पास जो लास्ट स्टेप बचा वो क्या है, बाय पार्ट फॉर्मूला यूज करने का। तो बाय पार्ट फॉर्मूला यूज करते हैं।
बाय पार्ट फॉर्मूला हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं, पहली टर्म में भी दूसरी टर्म में भी। अच्छा, यहाँ पर आपने देखा कि इस टर्म में और इस टर्म में सिर्फ इतना ही डिफरेंस है कि इसमें माइनस वन है और इसमें माइनस टू है, बाकी ओवरऑल ये पूरी टर्म्स आपकी सेम है, राइट। तो क्या करते हैं, हमने पहले भी देखा है जब भी ऐसी टर्म्स होती है जो थोड़ी बहुत सेम होती है और एक, एक टर्म को इंटीग्रेट करने से दूसरी टर्म निकल आती है जिनको हम कैंसिल आउट कर लेते हैं और फिर हमारा जो दूसरे एक्सप्रेशन को इंटीग्रेट करना है वो सरल हो जाता है। तो यहाँ पर हमने इसको पहली ही टर्म को सिर्फ इंटीग्रेट किया है एंड then हम देखेंगे कि क्या कुछ रिड्यूस करने के लिए हमारे पास इससे कुछ निकलता है। चलो देखते हैं। पहले वाली टर्म को एज इट इज लिखेंगे, दूसरी टर्म को इंटीग्रेट करना है तो e की power x dot d x minus integration में ब्रैकेट में लिखना है किसको, पहली टर्म को, क्योंकि डिफ्रेंशिएट करने वाले हैं एक्स प्लस टू ब्रैकेट में माइनस वन। क्या आपने यहाँ पर देखा हमने क्या किया, चेन रूल अप्लाई किया है क्योंकि ये x की पावर n में डिफ्रेंशिएट होगा तो x तो मेरा x नहीं है, सिर्फ वो x plus two है, तो इसलिए इसको अगेन डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, इनटू में इंटीग्रेट कर रहे हैं अपना e की पावर x को dx लगा के एंड ये ब्रैकेट क्लोज फिर again dx for this integration sign. Then जो ये दूसरी टर्म है ना उसको एज इट इज लिख लिया मैंने यहाँ पर। चलो सॉल्व करते हैं अब। इसको इंटीग्रेट किया तो e की पावर x ही आएगा, माइनस ब्रैकेट में इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा, n x की पावर n माइनस वन, तो ये हो जाएगा n क्या है माइनस वन है तो माइनस वन आगे, x plus two is the x, n minus one मतलब minus one minus one, and then इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो वन प्लस जीरो इंटू ये डिफरेंशिएट होगा, सॉरी ये इंटीग्रेट होगा तो e की पावर x माइनस, अभी dx भी लिखा है यहाँ पर क्योंकि हमारा ये अगेन डिफरेंट इंटीग्रेट होना है, और फिर इस टर्म को एज इट इज लिख लेंगे यहाँ पर, ठीक है। फर्दर सॉल्व करते हैं, ये माइनस यहाँ माइनस हो जाएगा यहाँ पे प्लस, हमारे पास बचा x प्लस टू की पावर माइनस टू, क्योंकि माइनस वन माइनस वन क्या होगा, माइनस टू होगा, वन प्लस जीरो क्या होगा, वन ही होगा, तो ये कुछ इसका कुछ फायदा नहीं है लिखने का दोबारा से, क्योंकि वन हमारे पास यही आएगा एक्सप्रेशन में, वन से जो भी चीज मल्टीप्लाई होगी, इनटू में e की पावर x डी एक्स लिखा, माइनस ये third term as it is यहाँ पर लिख दी। आपको यहाँ पर ध्यान होगा कि जो ये सेकेंड टर्म थी हमारी गिवन क्वेश्चन की, इसको हम एज इट इज लिखते हुए आ रहे हैं अभी तक। अब ये टर्म यहाँ से यहाँ हमने लिख ली है क्योंकि एक्सप्रेशन अब छोटा हो गया तो यहाँ जगह बच गई, तो इसलिए हमने इसको यहाँ लिख लिया। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये टर्म एज इट इज है, राइट। एज इट इज है तो ये कैंसिल आउट हो जाएगी, क्यों? क्योंकि एक का साइन पॉजिटिव है, एक का साइन नेगेटिव है, तो ये कैंसिल हो गया अपना। एंड, uh, आंसर में क्या आया फिर, ये टर्म को वापस लिख के प्लस सी लगा के constant answer, this is the answer we have. अब आपको ये कैसे पता चलेगा कि इन दोनों में से कौन से को इंटीग्रेट करना है? ध्यान रखिएगा, जो आपको लग रहा है कि छोटी है इक्वेशन, मतलब जो फंक्शंस आपको छोटे हैं और उसको इंटीग्रेट करके आपको ये मिलने की संभावना बन रही है, तो आप उसको इंटीग्रेट कीजिए। ऐसा हमने पहले भी किया है, पुरानी वीडियोस प्लीज रेफर कीजिए। इस क्वेश्चन में इतना ही, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो ये है अपना question number seven, log one plus x d x, integration करना है हमने इसको। तो इस तरीके का क्वेश्चन हमने पहले भी देखा है, जब भी आपको सिर्फ लॉग में दिया हुआ होगा, लॉग के साथ कोई और फंक्शन नहीं दिया है मल्टीप्लाई में, तो हम कैसे इंटीग्रेट करते हैं उसको, हम वन मल्टीप्लाई करते हैं उसके साथ और फिर उसको इंटीग्रेट करते हुए चलते हैं। यहाँ पर लॉग एक्स की जगह पर क्या है, वन प्लस एक्स है एक्स की जगह पर, तो ये एक फंक्शन हो गया एंड वन हमने अपनी तरफ से लगाया है। इसी के बेसिस पर हम यहाँ पर बाय पार्ट रूल अप्लाई करेंगे। पहली टर्म यही होगी लॉग वाली, दूसरी अपनी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस में जाएगी ये वन वाली टर्म, तो ये सेकेंड टर्म होगी अपनी। एज इट इज लिखना है, पहले को इंटीग्रेट करना है, माइनस डिफरेंशिएट करना है लॉग एक्स को। यहाँ पर एक्स नहीं है तो हम अगेन चेन रूल अप्लाई कर रहे हैं वन प्लस एक्स के लिए, ये हो गया। इंटीग्रेट करेंगे अगेन वन को and then bracket close d x for this integration sign. Then ये सॉल्व करके, सॉरी ये एज इट इज लिखेंगे, ये सॉल्व किया तो एक्स आया, इंटीग्रेशन ऑफ वन क्या होगा, एक्स होगा, minus one by one plus x होगा डिफरेंशिएशन इसका, इंटू में जीरो प्लस वन इंटू में एक्स डी एक्स, सॉल्व किया तो x by one plus x d x. अब ये टर्म भी हमने पहले सॉल्व की हुई है, पहले हमने इसको इंटीग्रेट किया है। डायरेक्टली क्या करना है आपको, यहाँ पर प्लस वन और माइनस वन लगाना है, ऐसे किया, फिर दो टर्म्स में स्प्लिट हो जाएगा ये। ब्रैकेट में रखना नहीं भूलना है क्योंकि साइन चेंज होते हैं, तो ब्रैकेट में नहीं रखना भूलना है जैसे ही एक टर्म को आप स्प्लिट कर रहे हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो हो जाएगा ये वन कैंसिल आउट होके माइनस का one by one plus x d x. दो टर्म्स है, दोनों को सेपरेटली इंटीग्रेट करते हुए दिखाएंगे। पहले वाले के लिए नेगेटिव साइन, दूसरे वाले के लिए पॉजिटिव साइन, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, राइट। तो ये इंटीग्रेट हो रहे हैं अब, यहाँ पर इंटीग्रेट होके एक्स मिलेगा, इसको इंटीग्रेट करके लॉग वन प्लस एक्स मिलेगा।
तो ये है मेरा फाइनल आंसर। इसको आप इतना भी रहने दे सकते हैं, नहीं तो अगर आपको दिख रहा है कि log x, log one plus x और log one plus x इन दो टर्म से कॉमन आ रहा है। पहली बात तो मैं इसको राइट हैंड साइड ले गई, इसको मिडल में ले आई log x, log one plus x को। Then फिर मैं इन दोनों से कॉमन ले रही हूँ लॉग वन प्लस एक्स, तो अंदर क्या बचेगा, यहाँ पर एक्स बचेगा और इस टर्म में क्या बचेगा, वन बचेगा। तो इसलिए एक्स प्लस वन लिखा, bracket close, log one plus x. इस लॉग वन प्लस एक्स को ना आप कॉमन करते हुए आगे भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि पीछे ही क्यों लिखना है। पीछे लिखने का ये रीजन होता है क्योंकि हम यहाँ पर एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस को स्टार्टिंग में दिखा रहे हैं, और पहली बात ये एक्स प्लस वन और एक्स प्लस वन मैं यहाँ लिख दूंगी तो ये थोड़ा अजीब लगेगा अगर वन प्लस एक्स और यहीं पर ही एक्स प्लस वन लिखा जाए, तो इसलिए हमने इनको इस तरीके से लिख लिया, माइनस का एक्स प्लस का सी। तो this is the answer of the seventh question. अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ये है अपना question number eight. This is the last question of check your progress four. So क्या है क्वेश्चन, वन माइनस एक्स का हो, एक्स का square, bracket open and close करेंगे इस फंक्शन को, ब्रैकेट में रखा है हमने, dot log x d x. पहली टर्म ये होगी, दूसरी टर्म ये होगी। इंटीग्रेट करते हैं, दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, मतलब यहाँ पर हम बाय पार्ट वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। पहला एज इट इज लिखा जाएगा, दूसरे को हम इंटीग्रेट करते हुए दिखाएंगे। मैंने इसमें कुछ और नहीं किया है क्योंकि ये सिंपल सी टर्म है, क्योंकि एक बार ये इंटीग्रेट होगी, एक बार ये इंटीग्रेट होगी, तो इसको कोई और सिंप्लीफाई करने की जरूरत नहीं है आपको। सिंपली आप इसको इस तरीके से इंटीग्रेट करके लिख सकते हैं। तो इंटीग्रेट किया वन माइनस एक्स का square d x minus integration में ब्रैकेट ओपन किया, differentiation of log x by d x into में इंटीग्रेट करेंगे अगेन वन माइनस एक्स का square bracket close d x again bracket close d x for this integration. Then solve किया तो वन का इंटीग्रेट करके क्या आएगा, एक्स आएगा। एक्स स्क्वायर को इंटीग्रेट करके क्या आएगा, एक्स की पावर थ्री बाय थ्री, क्योंकि एक्स की पावर एन को इंटीग्रेट करने पे आता है एक्स की power n plus one by n plus one, यही फॉर्मूला है। उसी फॉर्मूले का यूज करके मैंने यहाँ पर इसको लिखा है। सेम एज इट इज इसमें भी यही लिखा जाएगा। अब इसकी जगह पर क्या आया हमें, वन बाय एक्स आया डिफ्रेंशिएट करके, तो ये वन बाय एक्स इसके भी मल्टीप्लाई होगा, इसके भी मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि ये दो टर्म्स हैं अंदर और ये आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो दो टर्म्स है, दोनों के साथ वन बाय एक्स मल्टीप्लाई होगा, तो करेंगे वन एक्स बाय एक्स हो जाएगा पहली टर्म में, दूसरे में वन बाय एक्स इंटू में एक्स की पावर थ्री बाय थ्री, ये कैंसिल होगा, ये कैंसिल होगा, तो क्या आएगा हमें वन माइनस एक्स की पावर टू बाय थ्री आएगा। अगेन इंटीग्रेट करेंगे इन दोनों टर्म्स को, वन को भी और एक्स स्क्वायर बाय थ्री को भी। एक्स स्क्वायर का फॉर्मूला हमें पता है क्या आएगा, एक्स की पावर एन वाले फॉर्मूले में हम लगा कर इसको इंटीग्रेट कर लेंगे तो ये हो जाएगा एक्स की power three, three into three denominator में सॉल्व करते हैं आगे।
सॉल्व करके हो जाएगा एक्स की power three by nine plus का सी एंड आगे माइनस का एक्स और इसको हम आगे कर लेंगे, इसको हम पीछे कर लेंगे। इस तरीके से हमारा ये आंसर हमने लिख लिया और हमारा ये आंसर आ गया क्वेश्चन नंबर एट का। आज की वीडियो में इतना ही, अब हम नए चैप्टर से शुरू करेंगे। Thank you.